आज हमारी चौती मीटिंग यहाँ पर दिल्ली में हुई इस चौती मीटिंग में 28 पार्टी ने हिस्सा लिया और 28 पार्टी के नेता लोग अपने अपने विचार को कमीटी के सामने याने गटबंदन के सामने रखा और ये खुशी की बात है सभी ने युन्यानी मसली एक होकर आगे किस डंग से गटबंदन का काम चलना चाहिए और लोकों के हित में सब मिलके किस डंग से अपने को एजिटेशन करना है या जो भी इश्यूस है उसको उठाना है तो ए सारे देश में कम से कम आठ दस मीटिंग सभी मिलके करने का एक निर्णे हुआ और लोकों को ये मालूम करना ज़रूरी समझे कि गटबंदन के लोक अगर एक मंच पे नहीं आएंगे तो लोकों को इसके बारे में पूरा इसको जो उनको माहीती मिलना है या मालूमात होना है वो नहीं होगा इसलिए सभी ने माना और सभी लोक मिलके ये निर्णे लिये हैं ये एक बहुत अच्छी बात है कि हमारी मीटिंग कम से कम दो तीन गंटे चली दूसरा चीज जो हमारे 142 लोक MPs अब तो 101 काउन हो गए शायद तो इतने MPs को जो सदन के बाहर डाल कर सदन जो BJP के सरकार चला रही है इसको कंडम करते हुए हमने एक resolution पास किया कि ये undemocratic है और लोकतंत्र के खिलाफ है और लोकतंत्र को अगर बचाना है तो हम सब लोग मिलके लड़ना होगा और इस लड़ाई के लिए सभी लोग तयार हैं और ये पहली बार है हिंदुस्तान के इत्यास में democratic एक process में कि जो मुद्दा हमने house में उठाया था वो कोई गलत मुद्दा नहीं था वो मुद्दा यही था कि जो लोग सदन के अंदर आये वो कैसा आये और किसने उनको लाया और किस ढंक से वो सब तरफ जाके slogan दिये सभी किये लेकिन उनके जो मुद्दे थे वो लोग सबा में उन्होंने अपने आवाज से उठाया था हम पहले से भी यही कहे रहे हैं कि हो मिनिस्टर या प्राइम मिनिस्टर सदन में आईए जो घटनाय घटी है उसके बारे में सदन को अवगत कराईए मालूमात कराईए लोग सबा को और राज्य सबा को लेकिन उन्होंने नहीं माना मेरे को समझ में नहीं आता सदन इदर चल रहा है यह लोग आमदाबाद में बिल्डिंग इनॉकरेशन जाते हैं सदन इदर चल रहा है मोदी जी वह अपने कांसुन्सी में जाके घूमते हैं यह क्या है ऐसा कभी नहीं हुआ सदन यहां देश में रहे के और सभी तरफ अपने भाशन देने लगे लेकिन पार्नमेंट में क्यों नहीं आए लोग सबा और राज्य सबा में क्यों नहीं आए तो यह जो उनकी मनशा है कि डेमोकरसी को खतम करना अगर नहीं गए तो क्या होने वाला वो कौन पूछने वाला है और यहां तक कि 151 लोकों को सस्पेंट करके बहार जो निकाले यह पहला इंसिडेंट है कि देश में इतने लोकों को आज तक किसी ने सस्पेंट नहीं किया था यह सरकार ने प्रोच्चा देकर सस्पेंट करने के लिए लगाए यह बड़ी बुरी बात है और इसके लिए हम लड़िंगे मैदान में जाएंगे और जो आज प्राइम मिनिस्टर और होम मिनिस्टर समझ रहे कि हमारे शिवाए हिंदुस्तान में और कोई भी नहीं हमीं उकमत करने के लाइक है यह उनका समझ है इस समझ को कतम करने के लिए हम सब एक होए हैं एक होकर यह आज बहुत निर्णे लिए हैं एक तो एक सो एकावन लोकों के बारे में और दूसरा जो है सब मिलके सब मिलके प्रोटेस्ट करना और आल इंडिया प्रोटेस्ट बाविस तारिक को बाविस डिसंबर को यह जितने भी सस्पेंशन हो गए उनके बारे में यह चलेगा और तीसरी बात यह है कि जो इंडिया गट बंदन का एक मुद्दा है कि सभी लोग मिलकर काम करेंगे और सीट शेरिंग का भी हम मिलके पहले जिस जिस स्टेट में हमारे लोग हैं पहले वो लोग वहाँ पर एक दूसरे से समझोधा करेंगे अगर कहीं दिक्कत है या कहीं अभी नहीं बन सकता उसके लिए फिर यहाँ पर हमारे जो इंडिया गट बंदन के नेता लोग है उसको वो डिसाइड करेंगे और बहुत से जगे जो हर एक पार्टी एक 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 जो है वो ठीक डंग से है अब चाहे वो तमिलनाडू में हो किरणा में हो करनाटक में हो या तेलंगाना में हो बिहार में हो अब जो मुद्दा है इसका यूपी में वो भी सुलच जाएगा और बाकी का दिली या पंजाब का है वो समस्या को भी किस डंग से सुल जाना यह भी बात में तई हो जाएगी तो यह हमने तई करके यह मीटिंग करा मुझे खुशी है कि इस मीटिंग के 28 पार्टी के नेतालों और सभी दिगज यहां जो बैटे हैं वो सभी ने कॉपरेट किया और कॉपरेट करके इस मीटिंग को एसेश भी बनाया इसलिए मैं उन सब को हार्दिक बदाई देता कि वो इस और भी आगे बढ़के देश में इस गटबंदन को मजबूत करके चलाएंगे इतना ही कहके मेरे दोशने दोंगा हमने पहले सबी लोग जीत के आना है जीत के लिए क्या करना उसके बारे में हम सोचे वोन प्राइम इनिस्टर वरना ये बाद में की बात है यमपीज अगर नहीं है तो प्राइम इनिस्टर की बात करके क्या फाइदा है तो इसलिए हम पहले अपनी संख्या बढ़ाने के लिए एक होकर सभी लोग लड़के हम मैजॉरिटी लाने की कोशिश करेंगे और बिजेपी आज जो हूँ और मोधी जी बहुत इतना एक दो तीन एलेक्शन होने के बाद उनको तो इतना कमंड आया है कि अब देश में मेरे शिवाय कोई नहीं बचेगा या दुनिया में भी मैं येकी लीडर हूँ प्रचार करते हैं तो हम पहले जीतने की कोशिश करेंगे और एक होकर जीतेंगे अरे मैं कितने बार बोलूँ कि एक बोल रहा हूँ पहले हम जीतेंगे उसके बाद में हमारे MPs आकर क्या कर सकते हैं डेमोक्राटिक प्रोसेस में वो हो जाएगा पहले हमारे कुछ चिंता है जीतने की और आप लोग सभी उस दिशा में सोचिये नहीं कि उन्होंने ये बोला हमने ये बोला ये तो हमारी इंटरनल बात है उससे कोई ये नहीं है Thank you सातियों आज के बैठक के बाद सभी पार्टियों ने ये गुजारिश की खर्गेजी से कि वो आपको ब्रीफ करें जो मुदे उठाए गए थे इस बैठक में उसकी जानकारी आपको खर्गेजी ने दी है इसके अलावा जैसे कि उन्होंने कहा है 22 तारीक को सारे देश में सभी राज्यों में प्रोटेस्ट होंगे जो 151 MP अब तक सस्पेंड हुए हैं इंडिया पार्टी के MPs जो लोकसभा में और राज्यसभा में उनको सस्पेंड किया गया है उसको लेकर सारे देश भर में प्रोटेस्ट की जाएगे